एक सार रप्या का दोट पहले चंग साथ चलता था फिर भो बंद कर दिया गया जा दोट आ गया और एक दोट वो ईद पर च्पते हैं हजार हजार रप्या का दोट होता है वो पर इदो बारेकर लिखा होता है अब बलेली भी मिशार है उसी तुमख बारे दौर की आप कोई किसी को वो हजारुपा का दौर दे कर ये हजारुपा लेने ही चालू है तो ये फुरार दोका है या नहीף वो कर देखो बिलकुल दिया जैस अच्ठा है ये तुमआर भी निगा उपर दोॐ तो ये हिए कि चानो नोर जो है, जिसको शुदत करते है उसको शीड कर उसकी जगह वो जाली नोर दे रही और ये चानो नोर शीड日क कर दुर्सुद नोर दे रहे तो प्राणर नो वो देन दोका है यह नही इसलिए ये दोने दुशूत है इन विचारों के धादीश कुरान तो आता नहीं, मिशाले तलास किया करते, पिए मिशाल दे के लोगों को समझाएं, तर ये मिशाल दिया करते थे, कि ये जो चार मज़म है नो, ये जैसे बैस के चार ठाड होते हैं, एक ठाड से अन्फिरु दूद रिकाल लिया, दूसरे से चाथियों ने, पीसरे से मार्कियों ने, चौसरे से हम लिया दे, हमने सारा दूद लेकर, बकर खुद खा लिया, लखियर के दूबूगों पर दे मारी, मसलिकाल हरीश दिर्दा बारे, मैंने खा कि अल्ला तला का एक कानून है कुदर का, कि जिस चीज़ की इसान दाशुक पृषियला ने समझ चीज़ दिया, अब इनने मिसाल जी कि हमारे खलाब है, लेकर मिसाल इनके खलाब है, पहरी बार तो ये, कि ये जो चार फड है, फड़ों से दूद देखता है, ये फड़ों बें प्यादा होता है, ये पीछे की दिखनान बें प्यादा हुआ है, फड फड़ों सिर्फ इस दूद को आगे पहुचाने का काम करते है, तो पता चला कि जैसे एक गत्रा भी दूद में प्यादा नहीं होता, इमागों ने भी एक मसला बरहा नहीं, पीछे से दभी की सुनत आगे पहुचा दी है, तभी की सुनत आगे पहुचा दी है, फिर ये कि थान चार है नो, एक से दूल निकलता है, दूसरे से लसी, तीसे से दही, चौतर से परीर, अगर्चे थान चार है, चीज एक ही निकलती है, अगर्चे इमाद चार है, लग्से चारों का सुनत इतवाय सुनत है, लग्से चारों का इतवाय सुनत है, ये तो मिशाल की बात मै आप ने रिखा कि जब आपने इतनी कर्म परवाई परवाई कि थान एक खबे दे रही है आप ने दून कहां से रिकाला अब जो था रड़गें पर तो आपको नहीं देगे तो चारो थान को आपने तक्रीम कर दिये अब कुछ पांच मां शराख है जहां से तून रिकाला जा सके जाए जी तो गार करीम हो तो देखे शाहर रिकाला हुआ हो कुछ भी नहीं आकर हापे साब आयरो पड़ी साब बच्चा रो रहा है बूद पीना है कि बेटा कैसे वो तो हरफी ले गए एक ठाल से एक शाबी एक से मारगी एक नहीं क्या करें तो प्याला पीछे रख ज अब थदू तो ख़दी मिल गया और बहुर उने मिल गया लाबास भी बहुले मायू कलो पतावा सनाईया पतावा सतारिया पर दिखा है कि हलाज जारवनों का पेशाप पादा पाक है और बबबबब पे जरूरत प्रदा प्यांदी जायज है जरूरत पे एक दूरत दवा में लखिया हैं कि इदि फ्री बिपार होगा तो ख़र्बत बनाप्शा पीएगा घर्भुकल बिमार होगा तो घह सी सी कोरी में रखेगा घर्भुकल surprise to जाइज है अब दूद्र लेगा शारिचारो इमाम पिशाव रोपनी समय ले गए अब आगी इस लाम इसान नहीं की बारी वो करता कि मैं क्यों बचा रो रहा है अब धनों भी दूद्र भी ले रहा और पीछे पिशाव जे था वो भी ले गए तो उसे यूँ देखा दीचे चार पानों पे नो मुश्रिक रही है बैस मुश्रिक चार पानों तो सामरे बैसा ख़ड़ा था मुहाद है वो तो मुहाद है नो जड़ी से बर्चे दीचे कर दिया कि हर इंसान और जानवर की मरी पिलिद फाक पाक है अलबता उसके ख़ड़े में दो कौल है अब जब दे इस मिशार की अच्छी मुरमत की फिर फैसाबाद में मेटिंग हुई कि कोई और मिशाल तलाश करो का इस मिशार को उसने में मिशार के बाद नहीं मिशाल आई यह महमदी लैंड जा रही है उपर महमदी गारी जा रही है रेल गारी चिक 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 तो पुपनाने की दुवा रही जिर्जिता अबो रीपा टीटी है अबो रीपा मालिक टीटी है शाथी टीटी है अबर टीटी है गारी ह हमारी है मामधी काली है बस रगाल हदीर देना हमार। तरिका पहले तुके हदीर सुनए कि मुई छित का माना टीटी होता है। दूसरे यह कि अगर अगर आपो रीपा टीटी है तो आज आप भावी जाएंगे रिशाला जेल जाएंगे। क्योंकि टीटी किसको पकड़ता आगे। जो बगैर टीट के हो। और टीट भी काली की चाहिए दूसरे टीटी है तो पारज के नर्गे दो बैटे थे। टीट दोनों के पास नहीं थे। तो एक ने जल्डी से जेव भी हाल डाला लफाफे से टीट उतार के यहां जैस्मन कर लिए। टीट अगरी यह नदर लिया थी। जूता उतार कर दो बारे पिर यह क्या कि टाप के टीट पर मोर लगारी बस्तिया करता है। दूसरे के पास वह भी रही थी कि टीट जीट नहीं बरांगी नहीं करता है। तो टीट गारी की जाईए और टीट भी उसी तारी की जाईए। अगर सफर आज कर रहा थी कि विछले दिश्वर की जेव में है। तो टीली छोड़ जाएए ले जाएगा साथ। तो दिखा अगर इमाम अबुद इपर हुझा ठीली है तो जिन आहादिस पर तेरा अबल है को 14 साल से इमाम अबुद इपर मर्जू कराटने चुके है। उर्पर सफर जाया था इसलिए तू पका जेल जेल हाने में जाएगा तू बावगार नहीं जासकता। अब उसके बाद फिर ये निसाल भी छोड़ी है। यह क्या बात है इसलियों के पास है एक शावियों के पास है हमारे पास पूरा रुपया मसरकार देश्चार लेने कर रुपया देता है अग्राप्षिण के पास कुछ भी नहीं रहा है वो कोई लियाद या पिछाना बंतख पड़ता था नो गर गया तो सुना है अल नसीवा तो जो खर खान लगे तो अंजे दो से बिलेंगे और बैठे तीन है दो बेटे एक बाप सिखा कि ये ताला पड़ती आया है तो भाई इसको कहें कुछ तक्सीम कर दें अभी इसको तीन ने समझें कर दें दो हैं रहे क्या एक ये एक बापरक कर परद में है क्या एक ये जुक्रों का भॉल selbst वह मुश्ण हैwydd आहां थी क्वांद ने चिश्र. अबंद को ने लिए एक प!' jses मिर कोड़त में टॉन खा लो समल सी। इस तरह इसने चार तक्राइब के मजमा आपने पास रखा हुआ है यह से हमारे पास रखाया है भारे पास कुछ भी नहीं है इस तरह की यह भिषाले दे दे के अवाम को वर्गलाद दे रहते हैं विचारों को और कोई चीज अरके पने नहीं होती तो हम देखते नो ये चार तर्टीम से कैसे वाजी आगी अल्ला के दभी की सुन्दत का जिकर आगया सहाबा की अजमत का जिकर आगया हर्वियत का और उसके बाद बैलों का जिकर भी आगया ये मैंने एक दिकर बिहां किया तो एक महारी सहाब ने इस आगों बढ़ा आगे बलाया कहता है कि गदे पे क्या चीज़ होती है एक पी एक जित का बड़ा पका होता है और ग्यार मुकल भी जित भी बहुत होता है और दूसरा कहते है ये कि उसके कमण पर आप दो बुड़ बोज लादे बरदाश करता है लेकर सर पर कबड़ा बरदाश नहीं करता है कि अधा सर पर कबड़ा बरदाश पर इसलिए कहते हैं कि गदे से काफी बुराश मत है तो मुझे कह रहा था कि अधाने है यादर हवार बुगई है वो पर दी है ताकि कदे का सारा बाद पर के उन भी मुशाबिय जाए वो पूरी तलाशे खर ली जाए तो अल्ला तबार्ट का पाले सुरह जुनों बे पहले तीनों तामीरी कामों का जिकर फरमाया और फिर इन तकरीव बार गदों का जिकर फरमाया है तो अल्ला के नभी से दीन को क्या ठीन मिली टत्वीर दीन आप तो अभी बोल गया है सहाबा से पर्दू बड़ वगदीपा से व्ला मायद युवद से ततहीर दीन ये जो गन ने श्रारते की थी तो ततहीर दीन पुर्दोजादों को सुझाने को कहा करता हूँ अल्ला के नभी दीन खिलाने वाले सहाबा दीन के फैलाने वाले आहिमा दीन के लिखवाने वाले उल्माय दिवबब दीन को मचाने वाले दो दो तरफ से हम नहीं है नहीं दो तरफ आ लड़ाई है उदर से आहले बिर्द ने शुरू कर दिये बिर्द से आहले इलहाद ने शुरू कर दिया अबुलहदीन ने तो इसलिए हम एहले सुन्दत वल जमाद हैं तो सुन्दत भी कुन मसायल का नाम है जो मसलूका की दीन जारी हुए जो जारी नहीं है वो सुन्दत है अब बैठ कर पेशाब करने कामल जारी हो गया यह सुन्दत है अब जो बैर कर पेशाब करेगा वो हैल सुनत है और जो ख़ड़ा कर करें वो हैल अदीज है इसलिए किसी गार में को देखे दर्द हो या और तो बैर कर पेशाब कर दो खड़े कर दिया करें आप कम से हैल सुनत में हैं आप से हैल अदीज है तो इसलिए सुन्दत क्योंकि अविलन का बद्वातर होती है ये फर्क समझे सुन्दत एक भी जही किया जूटी नहीं क्योंको तो बद्वातर है लो और हदीश जही पर जूटी भी हो सकती है क्योंकि सुन्दत का बदार ये अविली तवातर है सब ने चांद देख लिया किसी गवा की जुरूरता बो लेकन एक ने देखा तो गवा की परक की जागी एक दोने देखा देखा लीग इस लिए अछर्ट का मधार सिर्फ सर्द है, हमकाबल नहीं वो बतवातर शुरुप के में किसी जूपी है दीज़गरमल का नहीं था एक मुनाजार रफाई देन पर था तो मैंने उने कहा आप पहले बेरे लोगों को समझा है मैंने कहा देखो डोकता इश्तिलाब समझे क्या है अमारा वो जो हाई कोट को वखील था जो सालिज बना होगा था तो मैंने कहा आप बखील है पहले दावे की तरकी करें इतलाब समझे क्या है मुशा लएसलाम नभी है शचे में ठीक है गल्ट है जी पर खाकि कुर्ण पाफ से सावित है कि मुश लएसलाम नभी आ रसूद है ये बात सची है नो और मुशा लएसलाम आखरी नभी है ये बात जूटी है इशा लएसलाम नभी है ये बात सची है और इशा लएसलाम आखरी नभी है हजूर पाक नभी है बात सची है और आखरी नभी है ये बात भी अब जो अपने नभी को आखरी कहता है उसके जिम्हें दलील है ना कि खातवर नभीयत चाफ़ करें इस तरह रफ़ाई ज्यान करने का हमिरकार नि करते हैं यह जो जूट बोलने हैं कि आखर तक रफ़ाई ज्यान रही इसका हमिरकार करते हैं ये ऐसा यूटा जैसे योधिक है कि मुशा लाइसलाम आपनी नभी है जैसा इसाई कहें कि इसा लाइसलाम आपनी नभी है अब उन्हें कुरान से मुशा लाइसलाम का डौप दिखाने से कुछ नी बनेगा उनका यह दिख़ाएं कि कुरान पे लिख़ा है कि मुशा अलियास्लाम आप् Sigछे रिफियां कि इस तरnt उसे बाकी नें कि इस तरह उल्क रफाई दयन दिखाने से कुछिछ दी बनेगा वो पड़ी इबने उमर की रवादी का। वकील ने का कि देखे इसको तर्वे से पता चलता है कि हजरत आकर तक रवाईदर करते रहे हैं। इस तरह भी रवाईदर करते हैं। तो रिखा इसको शही साविश कर दे। वे रिखा वे इसने एक रव्यादी पर देखे में दो परता हूं। अबियु रवी रवाईदर कर देखे रवाईदर कर देखे कर इसकी नमाज भी होते हैं। अज़र समाते हैं कि हज़र पाक ने फर्माइब करें उसकी नमाज भी होती दूट गया मैं रिखाई ये मैंने दो हदीशे पर ही है हाला कि मैंने रखाई ज़र पर असारा भी लिखा मैंने वह लिखी नहीं है क्योंकि एन हदीशों की संद में एक रावी जूटा है एक में मुहमद बिर अमन सल्मी है और एक में मुहमद बिर एकाशा है इसलिए और अल्ला के नभी की तरफ इसकी दिश्मित करने को गुर्ण समीदे है अब मेरे क्यों पढ़ी है दो हदीशे कि इसने जो पड़ी है उसमें काला रावी रावी रावजी कभीष है दो रावी कजाब याजवला हादीश है और तीर मजूब है अब ये सही अधीश की वो तारीब लेकर दे कि ये तोदो हदीशे जोटी हो जाए जर्वे सिर्फ एक एक रावी सर्थ में जोटा है और वो हदीश सही हो जाए जिसमें दो कजाब एक रावजी कभीष और तीर मजूब है छे रावी कावले इतराब है वो सही हो जाए और ये जोटी हो जाए मुकील ने का बिल्कु ठीक है धावजी आप सही अधीस की आजी तारीम लिखें कि वो दोनों अधीसे जूटी बड़े जिर्वे एक एक अगरावी जूटा सानुमें और यह आप मारी सही हो जाता है वो कहने लगा कि मैंने बहुत बड़ी गल्पी की है मुझे यह अधीस पेशनी करनी चाहिए थी लेकर साथ काता है कि यह अमीर बड़ा जिब्धी है यह काता है कि आकर उमरता का रखाई देर साविद करो अगर मैं इसे करो कि आकर उमरता हजरत का नमाज पढ़ना शाविद करो तो यह भी साविद करो तो यह भी शाविद करो अधिया मैं यह बगार जपाई देमाज अधर में आकर उमर तक पढ़ी है यह मुखारी श्रीप है वकील ने ली किताब उसे का कि हाँ इसका जवाब दे आप कुछ हो पर वहना चाहते हैं कि दी हाँ एक ही बात क्या कि अभी फैसर दिखे मुझे बहाद देकल जाना देगा यह का कि बाग उठा अब मो जो था अब मेरी जो सही बुखाई थी ना सब्सक्पड़े की चोड़ी कि राई एक सब्सक्पड़े की अब उस पर तो कि मुझे मुझा कटम हुगा तो लोग आए आकर उसको ठाय चुबे वाँ भाई भाई यह सावे चोट्यारी किताब ने सा अब देखिये यह जो कहते हैं कि हज़रत ने आकर उबर तक रखाई जार्खी यह जूट ने शावी मिश्र बावलबर में इस तरह पढ़ा रहा था तो दो आदमी एक लड़के को लेकर आए और बड़ा पाल और अच्छा लड़का था इसने कम सचीस लड़कों को नवाजी मुना है तो लेकि नमाप में ले जाए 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 अब यह दो मेजे होगा गारमकरन्ड हो गया है अब जमाद में जाता है हलाकि चिला में इसने लगाया हो गए और बस बाल दयान को कहता है तुम कापर हो तुम आई नमाज नहीं होते हैं। छोतों बैठ भाई दुमाज पढ़ें तो रुपिर दुमाज भी इतना शुरू करता है कि गल्त नमाज है मैं नहीं पढ़ देते हैं। यह करें। आप इसका सुज़ाएं कुछ, तो रुक्त सबक बना रहा है, आज गल्डे बात करूँगा। आपका देल चाहे बैठ कर सुरें, देल चाहे बात चलेजा। वह दोलु कर बैठ कर वह लग कर ही बैठ बैठ बात कर ला गया। सबक तोने मेरे ख़र भला लो, ताकि भाद यही ओ, इन तोलमा को भी था हुआ हो बात का कौछ आ गया हो आग भी ऐधी सिर्फ एक रदूस सिर्फ एक रदूस, सिर्फ एक रदूस पेश करें कि अल्ला के नभी पासम ने जिन्दगी बार में शिर्फ एक दौाज है शिर्फ एक दौाज बगार रुखु की रफाई जानके पड़ी हो एक अधिश एक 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 दौाज एक एक दौाज एक दौने किस तरह जेर पका करते हैं अगर देखा बेटा मैं वीस अधिशे सुनोगा तुने वांदी एक दौनी एक दौनी एक दौनी इरुके यही जगड़ा होगा मैं कहुँगा सभी है कि जगड़ा दौनी पर होगा लो जबके तुमें किसी अधिश को सभी होर्ले का हाट की नहीं है क्यूंकि आप याँ दलायर दो है या अला का फर्माण या नवी का फर्माण आला या ला के रसूल ने किसी एक हदीच को रहें जायीर भी प्रभाया तुम्छै तो हडीड़ उसके मताबत है और बेर इपार द्राइबा प्रभाव मेरे आपज़ी तो किसरा तही करेगा कहेगा कि उम्ठी की बाद कर दो मानता नहीं अर मेरा इमाम खैलकुरूर का इमाम है आप मेरे इमाम के खलाफ आप बात पेज़ करें रिस्वर की तो इमाम की बात छोड़कर मान दो मानू दो लेकर मेरे इमाम के खिलाफ आप ख powdered करें लुझक कर देरी उुक्ति घ little वे! मतलत यह यह न आप मुझे दी समयाzur लगना ज़ाते हैं। बइरकर नहीं समयाना चाहते है है। लेकफ तेरे जियन के वंगाना भी आ है। इस होक टेरे जियन में एक ही पह बहुत है । कि जो रखेश गार्मकल सुनाएगा वो कितनी जूटियों सही आई अर जब अधरोगा कितनी वो नहीं तेरे जर्म में इसलिप यह ता बना है और को ही ता बना रही ते लेका अच्छों तर दीह समझा हूँ था जाओ अच्छा होगा ताकि मुझा से मुर्शूप का जगड़ा और वस्वसाना है जल्वे तो ने कहा इसलिए आखरी ताकि या तो वाहिल की सुनाई या पार्गे भार्वारस की सुनाई उसने कहा हज़ी मैं सुनाता हूं सुनाई यह अच्छासा आख और भी हुजर रजी आलाओ दो हिजरी में रिभाण लाए दो में दो हडीस में है जिर्फाजी को आप दो हिजरी में हज़द कर देखा गांओ रकूबह तो सईख्ड़े मैं सईख्ड़े में लिए अच्रीश रखत के शुरू में इवाँ करते देखा देखा बहुत अच्छा है तो एक साल बाद 10 हिज्री में निज्रीम लाए और हज़त को इस तरह रफाईजर करते देख दस हिज्री तक मैं ने रफाईजर साविद कर दी है दस हिज्री का दो महीदे ग्याराँ दिर तुरियों में रहे दो भीज़े ग्यारां दिर आप इसका पर्शोख और रसाविट का तो कैसी बजूद बात रखाता देखो उनके अंपर कोई बात कर देका तरीका आता है अब मैं तो में समझा कि ये अमुद। उसे भी पेश पेश किए दोबारा अमुद। उसे भी हरीश कर भी अगड़ पेश कर भी अधर्त अ बिर अधुला बिर मुसूर रजी अधरम वाली जोनों प्रवेर आओ मैं तुम अल्ला के नभी वाली नमाज सिखाू। साथ मेरे तश्रीय हो की कि देखो ये कहां सिखा रहे हैं किसी जंगल में नहीं जहां और कुछ शाभी मजूद नहीं हो इनकी तव्रीर यात है इंदाप में वाला कूफा में जहां 15,000 साभाप होते हैं तो इनका मक्य बदीरे वालों को वहां आना जाना है वह आ यहयां का रहे हैं अब में आल्ला के नभिवारी दा श्रूमाँ T shift कहां आधि कि नहीं की से जब डही हा थे यहीं कोई साना हुड़ा यहीं कोई साना ही के साना हम के रही कुछ भिखा खाथ हूं कि न cron को पता कि आदा रावियों का इस फिया एक रावी है आसमिल कुलेब हो जुटा है ति यह थी जुटी है अर्सक्रावी पता तो मुझे में था कि उसलए और जिघाले इक अबुदर श्रीप खुली बहां से उठकर आदी यह उग्रीमारी यह देख़ा सब्सक्राइब और बड़ा खशा गुए को मुझे नई बात में जान ने बतना दी है कि यह आप रावियों के अलब पढ़े अस्मा और जाल पढ़े आप लुए अच्छा तो एक काता है को चईपीर आपका बहें जाता हूं तो यह कैसे पेश किया यह कैसे सब्सक्राइब यह देखने पीश की इसमें क्या बात है तो यह आप बहां भी हो तो वहां कैसे होगा तो देखने भी क्या रजय है तो पीचे दो पर खोड़े फिल के यह आशा मिर करा वाल की अधीज में है। अब वो परेशान हुआ। फिर अब भुरूरो भुरूर शारा उसका मिठिया आशका। मुझे पुछे यह वुरी आशम मिर को आशने ते जि अब को नइया घुनिए है। अब क्या होगा अब क्या होगा आपको कुछ होगा हमें कुछ भी होगा हमें कुछ नहीं होगा अब इसको जूटा मालने के भी हमारा मज़ उसाबत है आप इसको चचा आरे के भी हमारा बश्य उसाबत हैं अगर ये रावी जूटा है तो रखाइजेर के लिए जो भी होगी ना पने की ली तो असर तो ना कद Krash तो अगर ये रावी सच्चा है तो देखो ने इसने दोनों बाते बताई तो हमने भी छोड़ दी थे आप इसको सच्चा बर्ड़े हमारा मज़ फिर भी सामिटा आप इसको जुटा बर्ड़े हमारा मज़ हो लेकर ये बात कि ये बीचारा 112 सभे पर कामर वली अला हो, और यहीं बेचारा 115 एंपर गात्रत नब्रिया बनमाज बन जाए आगे, यह नहीं साथ बहुता है, अगर जोटा करें तो दोने जगा जोटा को इसको, अगर सच्चा करें तो दोने जगा, इसको सच्चा को, अभ वो कुछी दिला हो गया, जब मैंने देख हुआ आपनेरे हम्मक्राव क्या है खाव करने कि निगी किसी एच को रहीद करें कि दूर्थ रही कि आपने बैतल को कता से करें तो आज पड़ी यह और जबद है। इसलिए हम यही कहते हैं कि यह अधीश भी साहिए थी। बाकी रही यह जई रही इससे यह ज़ीश का पोश्च इसमें न बाकी रहने का कोई जिकर है और न छोड़ेने का जिकर है। अलगर बता क्यास की गट्या तरीर किसम जो थी रहे इस साहवेहाल। इस साहवेहाल उससे पता चलता है कि अगर की होगी तो करते रहे होगे। इसका दवाब क्यास से आप निकालेंगे जा जिदा और कुई जबदान जिसमें रहे दवाब करें। कि हज़र दे की तो करते रहे होगे आप सब के सामदे एक आदमी लाहुर गया आप सारे गवाँ है अगले दिस एक आदमी करा रहा है कि हुआ गए अब आप इस अगरे के लिए इतने गवाँ पूछे कि कि इतने जाने कि ते ते है क्योंकि जाने वारों ने जाना सावितिया है अब ये कि अभी तक लावर है ये इस साविहाल है लेकिन इसके खिलाब नाच साविह कि नहीं हो आ गया है अब इस सदाज को बनेगे इस साविहाल को बनेगे मैं रिखा क्यास मेरा भी यही कहता था जो क्यास की गड़िया किसमें इस सामयाल कि हजद ने रभाई दर की तो करते रहे होगे अब हमें इस क्यास के खलाब ये हदीश मिल गए तो हम दे क्यास छोड़ भी है हदीश को बन लिए बाट संजा रहे है कोई है दिश्ञीं? ये अधीश उस अधीश के खलाब रही हा ये अधीश इस ने सामय हाल के खलाब है वो जो जो जुश्छ ले क्यास ही अतर करते रहे तो ऐख आप क्यास पर ढट गए हम हदीश पर ढट गए लेकर देखो दुरीयों के कितना जर्म है कि जो ख्यास पर ढटा उसका तरह हमाहेल हरी साक लिया गया और जो ख्यास को छोड़कर हदीस पर आगया कहते हैं यह ले क्यास दुरीयों के कोई जर्म की हाथ होती हिए लगा तो मैं देखा हमारे हम इन आहादिश में कोई हखिकी इत्रपराव देए यह तो है हमारे हम इसलिए हमारे हम कोई परेशानी नहीं हमें किसी हदीश को जईत आने के जरूर पिदे अब आपको क्यों मुसीवत पड़ी कि एक रावी को यहां सचा करें फिर जोटा भी कहें उसके आप देख जोट आपके जिल में बठा लिया कि हदरत दे आकर उबर तक रपाई देर की अब यह करिया को लिया है और साल बाद जुदिया भी इसकी दुदिया बन जाता है अब यह जो हदीश है हम जो केस करते हैं यह उस हदीश के खराव दही उसे जूट के खरादा जो आपने बोला है जो जूट बोलकर आपने इसको करिया, पुरिया बना लिया, अब ये साल बा जुदिया है, उसको करिया पुरिया से टकरा रहा है नौ, तो इस अधीश पर कोई ज़काव नहीं है, टकराओ है रवी पाफ की हदीश में तुम्हारे चूट में, देखो मुसा लाइसलाम को दमी बना जाए और साल बाद जुदिया भी इसकी ददीर बन जाता है अब यह जो हदीश है हम जो करते हैं यह उस हदीर के खराफ दमी उस जूट के खराफ है जो आप ने बोला है जो जूट बोलकर आपने इसको गलिया कुलिया बना लिया अब यह साल बाद जुदिया है उस गलिया कुलिया से तकरा रहा है तो इस हदीर इसमें कुछ जुड़ाव नहीं है तकराव है नभी पाक की हदीश में तुमारे जूट में देखो मुसा अलाएसलाम को नभी मना जाए बाद मुसे इसमें को बना जाए कोई तकराओ है लेकिन अगर यह जूट बोला जाए कि मुसा अलाएसलाम आखरी नभी है अब इस अलाएसलाम बसना करण पढ़ने होगा क्या तो इनको इस जूट को चोड़ो के मुसा अलाएसलाम आखरी नभी है और इसमारएसलाम को सचा नभी बन लो यह अगर जूट नहीं छोड़ते अपने जूट पर कटकर जैसे वो जूट बोना है तिर साथ यह जूट बोना अपनेगा कि इस अरह भी उठे नहीं है वाद अला है बात समझने आ रही है कोई यह नहीं आ रहे है अब मैंने खा अब या तो तो भी यह जूट छोड़ों कि हजब में आ पर बताना पाई देर नहीं कोई हकीकी टक्राव नज़र कोई कि अलग नहीं हो देगी है अब तुम् कि कहने है ताकि हमारा जूट जेरा यह काईबर अब तो भी इस जूट को नहीं चोड़ रहे हैं इस जूट के खराव कितरी हम सुनाएं कि तुम को जूटी है तुम ने कितना बड़ा गुरा किया एक तो यह जूट को रख देरे दो चाहते मिशालों से लोग समी देनों कि कि यह कहना कि हदर जूटे पहन कर नमाज पढ़ी यह सच है यह कहना कि हदर ने जिविगी की सारी नमाजे जूटे पहन कर पढ़ी एक नमाज की जूटे उतार कर नहीं पढ़ी और जो जूटे उतार कर नमाज पढ़े वो गभी का भालिब है यह वागे यह उठे यह कहना क कि आपि जितनी की हर पर दिदब्स वा इंग शुन Pie कर दें इच नमाद चिंप ये और बच्धिक को ट्वाज फ़्युलीμ है इसके जूंठ उनले कोई आदे तो मैं रिखाब अब दडई आद से यह कहूंगा आप निए या नमाद के ये जूर कि फूर दो फिर तब इस हदीश को जही करेंगा अब वह भी हास मिल परहा हैं यहां मी Mix sporad वह भी स्ट को सचा बहते हैं यहह जूटा बहते हैं और क्यों बहते हैं यह घूट नहुह सदेश ही जूट भी है कि तो उने वह भी अधियन vessel Imad Y Dobar नों किमें रहे बला है क्योंकि लोगों को बाज को खाने शुरू जार जार पही न इनको काम का इवाँ शावी बना रजू कर देता है तो शावी ये गुनार ही करता हर्भी ये गुनार नहीं करता तो देखो ये सबूत रखाईजर की दलील है वका और दस्क दोनों से खामोश है ये अधिए दस्क पर अधातिक है और फ्यास के खलाब है इस नसावी हार के इस अधिस के खलाब नहीं है इसलिए, हमें गोई परिशा दिनाया है, हमें इनको जहिए करने की जूरत भी करती है। देखो जिसे हम आइस पार इमाम गोई थित्य अबर करनी आया है, वो जहिए कि आब उतको कह सकते हैं नहीं, आकर गोई थित्य था, कि इक बात की समसे जयना होती है। यह जो इस तेसे जरे होती है वो खत्म हो जाती है जिसे जरात अद्मिक है वो तरसीर करूं करें इस बात की अब जाब मैंने इसे समझाया दरिखा अल्ला के नभी पर जूट बोल तरी फिक्रें लिख दिये आपनी दमाज भी जूट से पहँद कर पड़ी होट जूट है तो देखा हज़वाक भी नमाज भी पर हुटा कर पड़ी और को इन माजिस के बगार भी पड़ी के तरह जूट है इसी तरह ये जूट है कि अब तुम ये जूट छोड़ जाओ तो तो तुमें इस नीच को जूटा नी करना पड़ेगा अब वो दर्म होकर बात समझ रहाता तो तो बेरेखा कि आप तो इसको सब पहरी चाहिए तुम्हें अब वो एक सभे पर पूरी तीनों रवात है वाइल भी रोज रखी है। ये कि सभे पालों ये समय 112 पर तो देखो मैंने कहां था सही हदीश चुना रहा है। जी हम तुने हजर्त वायर की हदीश चुनाई कि हजर्त वायर नौ हिजरी में आये। दिखाओ कहां है नौ हिजरी कहां रहा है। जी पता नी करें तारीक में होगा, मैंने मों सही हभीत क्या थारीक पूछी दी। तुपेस अपने आप प्राये हदीश कहता है हुआ दे थारीक कहता है। चलो टारीक से कुई सही समॉन बेच का नौ है। टो जिर बज़े तो पता दी हो काते थे तैसे हुआं को पता दिया है उसरो तो उन्होंते है मैं समआजी है कि हझाये को दोसरा सिप्रे को जाते पी जाते हैं सग्रृत कर दोसीन वाफ़ाईद में गौर की खोढ़ने का खांप Isha और जो दूसरी आमद है, वहां शिर्फ तक्विय तहरीबर की रफ़ाई जाने का जिकर है और हाई कोड़ी। तो पता चला मुझें दर्शोब तलाज करने कहीं और जाने की जरूरत नहीं। खुद ये दूसरी आमद की रवाई जो है दुरियों की किसी किताब से दिखा दो इसमें रफ़ू की रफ़ाई जाने करो। अगर तो ये कहो कि नफी में तो नहीं है न तो नफी सइद्य की भी नहीं है। अगर तुम इस किताब को तर्थीब बार पढ़ो तो बात सामने आगी कि मैंने हज़र्ट रकूर साइद्य दोनों में रफ़ाई दिर कर देगी। फिर रकूर में रही रफ़ाई दिर में छोड़ दी। आकर में तक्वीर तहरीम में रही बागी सारी। तो अगर तुम इस तर्थीब से इस तर्थीब से साइद्य किताब रही से दिखिये पढ़ो तो फिर तुम्हार की बढ़ोना पढ़ेगा। और अगर यह जिद करो कि यहां बनाते नहीं दोगी। कि यह जायद बात है अन्रकों की रफाइचण तो पर शैय्जे वाली भी जायत है फिर आपको श्रीया बना पढ़ेगा। आप उल्टे चले तो श्रीजा पर्द परेगा, श्रीदे चले तो भी यह जो दीव श्रीजा आप परियों तर्विया अलिए उपर बॉन देने निचे बरते हैं, तिसके इसकी कुछ जाए सकते हैं फिर मैंने का, हज़र्त वायर नाजी अल्वा तालो लो पूरे स्थार्य आइने बहरे कि इस पर इतिफाक है कि आप आप इसमें पर कूफा भी अबाद रहें वह बकादा इनकी बस्चत है मज़िए हज़र्मियीत और एल एक खूफा में एक आदरी भी रफाई जानी करने वालो नहीं था, तहरीम अब जबाद इस पर भी इतिफाक है मौद इसमें का, तो मैंने का, आप यहीं साविश कर दें, कि हज़र्त वायर नाजी अल्वाद हो या उनकी अउलाद में, उनका बेट अब्द जबार या अल्वाद, या उनका पोता मुहबद, ये इन में से कोई एक देखने किसी ने रफाई देखने की उपूब है, करेशा उसमें ने कर दाएं, जाएं उनके पास, आकर तैट उसमें तोबह कर दी कि जिए मुझे गल्पी में था, अब इन लोगों का ये हाल है, तो ये बसना समझाया न, कि खागार मुकदु के आप भी फौन कहते हैं, इस दिसके ख़लाब ही ये हदीश है, तो इस ख़लाब तो जब हो, कि वह बूजबा कुलिया हो, वो बिला कि तो सिरे से दिक्रीद होती ही नहीं, इस पिर ये ख़लाब कहना, इसका मतलब है कि गहर मुकद को सिर्फ लफ़ ख़लाब का मरूने दिया था, अब वो उस कजिया मोविला का तरज्मा गलत करके कजिया कुलिया बनाते जूटा तरज्मा कर दिया, फिर जो हदीश उनके जूट के ख़लाब उसको जूटी कर दिया, तो अल्ला के नभी पर जूट बोलनों छोटा गुन रही है बना, जी, और जूट, सची हदीश को जूटी कर दो, क्यूंकि हमारे जूट के ख़लाब है, छोटा गुन रही है बना, और इस पर आपका ख़बो शर्मत देखिया ने पर, जी, फिर भी आप कहते हमारे तविद आपका ख़बी हाता हर मसरे में, अल्ला के दभी की सतीर से उपका जूटी कहता है, आप कहते हैं बहुत अच्छा है तविद वारा है, और तविद भी किद्री पकिया है, शेताम जासी, जिस मेरा वसेले के गुजाश ना और है, वो दभी की तविद में वसेले के जाजे हैं, दहीए प्लाव, ऐसी फकीत अभी दभी होती है, इसलिए कोई कहते हैं, जिस देखाए तो कोई सी नभीयों वाली या शेतामर वाली, तो गार्व करने जहाए, उनके दोखे को मेरिया आज आज आपको बताया, वो फौर्ट कहते हैं, बहें जुडिया क्या, जहां मर्कज है, उस इलाके के मौली साहब है, नमजेट से दिखल गया है, उस इलाके के बड़े मुश्वर वायद हैं वो, कुझे कह लगें, मौली साहब, हम तो अमेरिका ते दो बर्पा दोरा भीस्तिया है, एक दफ़ा जाबी अर्श्रिफिया हैं, एक दफ़ा नुस्त लेकर हम गयार मुकर्दों से धरते ही रहते हैं, और आप से गयार मुकर्दों से धरते हैं, वज़ा क्या है, और आप की धरते हैं, की चीज़ से धरते हैं, वो जी तिरुजी लेकी आजाते हैं, हम उदाओ बुखारी लेकी आजाते हैं, हम क्या करें, उसमें क्या दिखाते आपके आपके जी एक लिए खुझा पर पूचा कि कुछ परते हो पर लाता करो बेशाम्र करण जाया अच्छा तो स्यासिता पर साथ थी है वारे एक बोर इशाद साभ लेकर गया हुए थी हुश्तर बहुत है थे इश्तर निकाले तरह थी हम देखें कि इसमें कौशी दार्वारी बात है निसाइदे कौशी दार्वारी निकाली देखं़ देखां दवी दे सफ़ा एक सोच्छपत जिल दफल पर बावल गोजें विबर मसातिद्दार यह एक काईदा लिखा है चैनलाबर दवी ने कि मुहद्देशीन जो है यह हर जमाने के दिशे लिख लेते हैं पहले की उबाग की लिए और ये सात दाशिख वर्षों नहीं लिखते के ही हदीश वर्षू काईए हैं अन्मत्ता यह तर्तीम ऐसी रखते हैं कि वर्षूफ पहले ले आते हैं इस वाप में वी कहले लेनाहे हैं और मोजनावी दाश्दार tune लें और बत्वा पर हदीशे लाएं बाद भी हदर जावर की रिवायत लाएं कि हदर ने बपी का बुरोग गोश्ट रावल परवाया और फिर दिया वुजु किये बगार दमाज अदाब पर लाएं तब लिखते जाकरा मुस्लिम किर बाद अधादीस गुजविम भसा तिंदार सुन्म अधाब अधादीस न बाद हंभी अद्टर के उजविम भसा तिंदार का अंध्र यिशीरो अंध्र गुजव बन्सूः वहाजही आदक मुस्लिक वगेरही बन आइबति अधिस यद्कुरून अधिस अलपी जरौन अल्पन सुखा सुब यद्कुरून अधिस्वित का कहदा बता दिया कि वह पहले हदीस अल्पन सुख लाते हैं पर नास गलाते हैं तो यह द्वी ने कहला लिखा है ठीक है अब दिखा लो दिसाई खोली हमने वहाँ उबादा विल्सांग वरिवाती पलाता करूं पे शांग रुकान दिजा जातो हिला व्योग बिल्कुरान तो यह यह दी से नब दी है तो आगे जिया है बाग्तावीलो पॉलही ताला विल्कुर्यन पॉर्ण पॉस्त अभिवू नहुँ अजितु लालकु तो डवी का खाना में रिका याद है पता चला कि इस अदीश को इस आप दिना गर्वर्शों कर दिया हमें उसको जरीप करें कि भी जूर्थ दे कुरान की कितनी सूर्थे हैं एक सा चौरह एक सा त्यरह सूर्थे फर्षवार ने बना कापली थी कुछ ना पड़ा मगर पात्या एक रहती जिसके लिए अर्ष्यायत आगे इतना तो आज से पदा चल रहा है कि पढ़ने वाला एक है और ख़बोश ने वाले ज्यादा है वालूद जमादी है लेकिन अल्ला के नभी इसी क्यों निदे हदीशा है अब देखिए वाईजाब को रहे आप मजभूल का सीगा तरह पैसे बाइस कोवल पड़े हदीश में आगा कि इमाब पड़ेगा कौन खामोश रहे बुख्दी खामोश रहे कि कि सुर्थ में खामोश रहे एशाथ तेरह सुर्थ पहली नोग दिया गया था किसमें इजाकबर अफ़कबरो वाईजा कारा फान से दूप वाईजा काल इमाब गैल बोद मेले हमला जल्ब पूल आवीद वो कौन सी सुछ था कि इमाम ने तक्वीर अरीज़ों के बात शुरू करके आवीद से पहले खत्म कर दें है चार सुर्थ में पढ़ लिए पांच बढ़ लिए ये कौन सी अब एक इसके लिए ये इसाथ बार यायत नादर होई है असर्थ क्योंकि एक सटर्थ पर लिए बढ़ती फिर गैल कर दें है तो बहुत है तो मैं रिखा वह आपको पहली हदीस सुना देते हैं बात वरी आयत हम भी सुनाते नहीं आप उरसे डगते रहे आपको दो ड्रहां चाहिए तो तो कुरान हदीस के बूर करो यह जो तुम दिवारों पर लिखते रहते हो आले हदीस के दो असूल बातना कुछ नहीं और त्यों दिवार पर रहें दे मारा है आयत लिक पिछान्दी कि नहीं मांते है और दभी पाप ि अधीष भी रहे तेरवी को देखो क्या बाव है इसका वाव बाव किराग खनफली बाव इसका इबाव के पीछे किराग का बाव है अब हदीस पड़े एक किद्वी सूरते हैं एक फाद्या ये बड़ी अची तरह समझाया किद्वी सूरते हैं अगरा बाव है बाव तरफ करादे करफ लिदा हो तो इसी को छोड़ेगे तो बाव तरफ का बनेगा नहीं है यार तो उसने कहा कि कुछ मेरी हुआ अब इस वक्त सब कुछ उसके और प्याद होगा इसलिए यह नहीं कि आदा में अगर में ट्रस के हाए और तुमारी एक पहरी हे तो बैश कि देंफ के Copperoud एका करें द्थ इसलिए ऐसलाम में दस्तंतादी को सारी गाफर चाहर चाहल कि आसा तम थान है कि हूए बश्यार तेरिगत तूम बैठ के खुद एक बच्षरा पैर कर लो कि जिस बर्द के पास एक देवी होगी दूसरी बहां कबोल नहीं करेगी इसका तुम्हारी बात भी पूरी हो जागी और इसलाम की मुखालबत भी हदर सफनाते हैं के साथ ही बैने मजार में कह दिया वहता हे यह हो तो दास और भी पीछे बागी दूसरी बागी बागी है जब दुका से पहले सब कुछ आपके हाथ भी नहीं तो आप यह प्रक्ताकर ले कि जब एक मर्द की पहली दीवी मजून है तो दूसरी और, तो वाहा कबोल नहलेगी इसलिए उसकी बीवी नहीं बनेगी इसलाम कभी मुजुऑ नहीं करें गाएं कि जो यह सब्सक्राइगा अपर कर पने आप से अहुंत तो एक है किरें तो कि हुआ अब रख्व बैर्देफद्द्द अब रजी के बाद रजू का कि खाहन को है और औरत का इसमें कोई दकल भी वो रादी हो या नो वो उसे रजू कर लेगा अब ये एक तलाक है उसका अद तलाक को मर्रतान दूसरी तलाग का जिकरा आगया तेकर तलाग दो मर्तवा है अब बर्रातान का तस्रीखा का सीगा है इसके दो ही मतनव हो सकते हैं जानी राज़नान दो आदमी इकठे दुछा से दाख रोज़ा फें जानी राज़नान अगर का जा तुझे तलाग तलाग ये भी तलाग मर्तान है का जा तुझे दो तलाग ये भी तलाग मर्तान है और इस दूसरे मारे पर भी शहाबा का ही जुआ है क्योंकि जितने शहाबा के फत्वे है और भी अक्सर यही तलाग आ रहा है कि एक आद्मी रिकार के मेरी बीवी को रिकार के बाूनाग मिलकों इम्राताकावर असरयत रमबा का और अँ थीन से मायन हो गई और तू कुधा कर्दा रखर मर्दी भू उसलिए अब देखिए तो यह उसरी तब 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 तो उससे तीम तलाक यह उसकी थी वुम्राद रेली गी। अब यह अच्छा को मरना तान इस पर इज्मा है, कि जो दो तलाक कहें यह तो यह तलाक तलाक वो दो ही तलाक पड़ती हैं, लेकिन गार्वुकर्ण की साथ का पुक्ता बुर्कर है। वो कहता है हजार तराक वी कहें तो एक मतिवर्क पुर्ण जूट है। आप अल्ला के तभी पर जूट मोगारा आपका ख़रना अजबनी मता है। जब मेरे यह कहा, फिर लेका मुसर्द अभुयाला में है। उसका ख्यालता है कि मुसर्द अभुयाला बड़ी किताब इसके पार मेरे दिकाल के रहा है। जूर बोलते हूं। कहता है पर मुझे अच्छी तरह याद नहीं रहा, किसी सहाभी का कॉल है। कि अगर बीवी को खा जा तो यह हजारत लाग तो वह एक होती है। अब जो साथ उसके आउए थे, जो उसको लेकर आए थे, वह बरेलवी थे। यह हमारे पास तो रोज हदीश हदीश करता रहता है। आज पसा लगा कि स्वाज जूर के से पहले कोई चीज नहीं हो जा रहे है। तो यह का बिलकुल आप सही समझे है। यह जूर भी बोलती है और उसके पास कुछ नहीं है। अब तद तलाक हुं बढ़ रहता है। इसके बाद फिर भी हक लिया। फ़ इमसात उंपे बारूप ही नहों पस्रीहुंगे। यहां गद का लफज नहीं आया। अब इमसात बिल बारूप होगा। बारूप का मैने जानी पह जानी तरीका। अब तलाक रजी है, तो रिजूप करकी शाल कर शकेगा। और इदत बाकी है। अब बाजड है, ते नहीं दिकास करके। इसको रखशकेगा। लेकर रजी है। तो फिर आउरेट की मर्ज़ी का दकल दी होगा। एदत के अंदर। अगर तलाक बाइन है तो अब औरत की बर्जी का पूरा दखलोगा चाहिए जाए जाब को बूल करें ये रखें अब ये दो तलाकी रुगी तर्तीम के साथ इनकला का अब बादो फार ताकीम बिला गुहला के लिए आती है अब उसके बाद फार दो के बाद इसी तलाक दे दी फला तहिल लहू हत्ता तर्किया जाजर गैरा अब वह उसके लिए हलाल नहीं है जब तक किसी और जिगा दिका दे करें देखो बिलकुल एक तर्तीम के साथ अला तुमारब पताला दे सुर्भख्रा में इस मस्री को वाले कर दिया है लेकर गैर मुकल्द पुराणे पास के फक्री बुर्करेश परे वहां तीर है और तीर ही बन गई है क्या है तो गैर मुकल्द बैटा है इतलाग दे रहा किसी को इसी तरह अहादिश में जो कुछ है इस पर सारे सहाबा का इज्मा है इस दिए याद रखे जब तीर तलाग के मसरें पर वैस हो तो इसके जो फर्क है उसमें तो आप खादिया यह को समदे रखे साथ कही करें कि अधर ड्रुबद की आपने तीर तरह के दो तुक्रें गिए हुई और जब वैस इस पर रहो एक मज़न पर तो उसमें ब्टा को समदे रखे क्योंकि जो यह पेश करते एक दिर में बैटा था वहां दर्सगा में एक आदमी आया बड़े गुस्षे में बुस्रम श्रीफ भुस्र ने तर्जवे वाली हाथ भी पकड़ी जी आप कहते हैं कि तीर तलाब के बाद हलाला है और वो हलाला कराए अब उसके चेरे से बड़े गुस्षे के जैने का मेरे आपको तो नहीं कहा इसको आप कहते हैं जैने का आप क्या कहते हैं मुझे कहा था आप मुस्रम को नहीं मानते जैने का आप पूरे मुस्रम में यान दे मुस्रम है कि पूरा मुस्रम हूँ हुआ जूरा जी वह ठीन बार्टा दिघॉ आ suis निल कि रपार्ट धर्टात्रा प्öd Diese पड़ा है इसमें वार आइक शुगरी करी किसी एक मोई जिकर नहीं है वह तीड तरुमों को यहीए पड़े उसका यहाँ पिर ये अधिश हाई ने, क्योंके न ये कॉल रसूल है, न पेरे रसूल है, न तक्रेर रसूल है. जी क्या है ये जो कॉल अबनि अबास का एक बस और वो भी मैंने का तुम्हारे मौपक नहीं है, तुम गल्पी करते हो. चलो अगर यह मामोग समखेते हो तो तो पूरा मुसला यादा क्रता पूरा मैंने उही किताबू लिकासे अजजाबल का फाल पेश कर दिया कि हम हजूर पाक के जमाने भी मुठा पिया करते थे वहा 공開 सिद्धिक के जमाने भी मुठा पिया करते थे फिर हज़र उमर ने बुता से रोक दिया तो आप जिसको तीन तलाग दे 27 साल बुता के लिए छोड़ दिया करें ताकि उस पर अमल करें और पकी मुस्रम भो भी हो जाए आप वह महला लेका नहीं करेंगे आप उससे 27 साल बुता करोएं 23 साल बुत वाले पूरे करें दो साल बुता के बुता के वाले बुता कूने है तो बुरा मुस्रम भाद देखो जिस तरह गुता की हर्मत पर ये ज्माह है इसी तरह तीर तरह के बाद उस्वार्त के हराम उने पर इंजमा है इसलिए में कहते हूं कि इप लिए जो करें लेकर जो काते हैं कि बुदा जयाज नहीं है। उनकों तो इस मसले पे बिसाल को साल ने रखने से यह हैं। अब इस पर भी तेजलिया थे सहुचर में मेरा मुद्र मुकमल चपा हुआ है मैंने सवाला कूछे हैं जिनका ये जवाव नहीं देते कि यहुदी आवार और रह्मान के बारे में कुरान और हदीश में आता है कि वो खुदा के हलाल को हराम और हराम को हराम को हलाल कर दिया करते हैं आता है नँ अब आपके ख्याल में जिस औरत को एक में समय ती ती तला कि दे दी गई वो खामद के लिए हलाल थी दिका करना हजरत अबर भी इसको हराम कर दिया तो हज़रत अबर को आप खरीफाय राश दीर वे खरीफाय राश दीर वे शामल करेंगे या यहूद या अबार रह्मान वे शामल करेंगे जो खुदा के हलाल को हराम कर रहे हैं अब ये सवाल है दूसरा सवाल मेरी ये पूछा कि जब हज़रत उबर देज आपके एकिते के मतावक ए खुदा और रसूल के हलाल को हराम कर दिया अब सारे सहाबा उबर के साथ रही या ना रसूल के साथ रही तो इजवा हो गया ने इस पर देजा तो ये सारे सहाबा जो अल्ला रसूल को छोड़ गए और उमर के कहने से उनों ने खुदा के रसूल की हलाल को अराम मांदिया इनके बारे भी आप क्या करते हैं पत्वा देबें फिर हज़रत उमर फ़ब भी हो गा है दौर इस मांदी में लोग अल्ला रसूल के हुकुप की तरह बापस आए या वो हज़रत उमर ने जिस खुद अल्ला की हलाल को हराम कर भी आता हुदी पर उमर के जात रहे उन शाहबा कर क्या रुख दौरे अल्वी में फिर क्या हुआ कोई एक सहाभी भी अल्ला रसूल को मांदे वाला था या सारी इनला रसुल के हलाल को हराम काया कर अजसित अमर का साथ देते रहे और प्र चार इमाँ ठीका के हुए चारओर ने से कोई ठीका को मांदे रोला है अब ये किरी सवाला एक दू bạn इस परहें हैं इसके इनके पास जवाब देए क्यामों तक बस सभाः गालियों की और इसका कोई जबाद देता ही अब एक लिए ये शोच राब्दियों की सोच है यहूदियों की सोच है कि जो खनीफा या आन Keep कि ये खुदा कि हलाल को और यह हुराम को अलाल कर सकता है ये मुस्लमनों की इस सोच यह इक आप अब रही ये बात कि वो जो काहल है इबने अबास का उसके बारे में क्या है तो पहली बात तो ये कि दिसाई में और अबुदाउद में स्वरात है कि ये काहल गैरमध कुला के बारे में था और मुसल्म ने भी इसकी आगे लावा अलबाद हैं कि लोगों ने ऐसे काम भी जल्दबादी शुरू कर दी है जिस भी उनके लिए दील ती इस से पता चला कि हज़रत उमर ने अल्ला रसूल का हम नहीं बदला असल में इतलाग देने वालों के दो तरीके थे एक तरीका था जिसमें इनाद और डील थी वो अच्छुल पाते जमदे में था वो कर सिद्धी के जमदे में था हज़रत उमर के इवनाएं बदलाब में था और एक तरीका था जिसमें और और बोंत नहीं रही ये घज़रत उमर के जमदे में श्रू हुआ तो इनों ने जो तरीका पहले था उसका हुक्म भुई था जो अल्ला रसूल के दुमारे जब निया आया इस्तेजाल वाला जल्दबादी वाला तो हज़रतों पर ने इस तरीके का हुकुर नाफ़ कर दिया अब वो इस्तेजाल क्या था और इनाथ क्या थी खुद मसानदी वनी अभी शाहबारी अब्दल्ला बिन अवास में उसे पूरी संद के साथ नकल किया है कि इनाथ ये थी कि गैर मज़ खुला को तीन तलाके तीन लफ़स दीजए कि तुझे तलाक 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 अब इसमें हम भी कहते हैं कि उसे तलाक एक हुई है कि और गरान कहता है जो गयर मत्कूला है वो एक पात मैंन होगे इद्द क्र निष पॉर अब उसने एक दियुका कहा तुझे तलाक तो वो महले तलाक की उस फर टलाक वाक्य होगी जब इसने बहुति तुम जोसे तलाक लफ़स निकाला तो वो महले तलाक ही नहीं वो ना इसके दिखावे थी ना इदत में थी जैसे आप यहां बैठे किसी के और जारे हो